जी हाँ दोस्तों अब बक्त आगे है बदलाव का आज हम आपको रोग रोग कराने जा रहे हैं कैसे प्रोड़क्ट के साथ जो कि आपकी लाइफ को बनाने वाला है एक दम इजी और आपके घर को बनाने वाला है साफ यारे की क्लीन और शाइटिंग आपने बहुत सारे क्लीनिंग एक्विपमेंट्स इस्तमाल किये होंगे डस्टर्स, मॉप्स, वाइपर्स पर आज हम आपके लिए लेकर आएं एक अनोखा क्लीनिंग प्रोड़क्ट कवाची इजी मॉप आपसलूटली दोस्तों जो की आपकी क्लीनिंग को बनाने वाला है एकडम सिंपल अब आप ये भी कह सकते हैं आप क्लीनिंग इस नाव आक्चुली पन पता है क्या होता है शहजाग अगर हमें साफ सफाई करनी पड़ेना तो बहुत जंजट वाला काम लगता है यानि कि आपको सिस्टना करना है कि इस तरह से नीचे रखना है और स्वथालिक कासे इसका इस तरह से गुमाना है और फिर पुष करना है और एकडम साफ वैसे भीन देखो मज़े जुपना नहीं बढ़ रहा है तुम देख रहो इजी मॉप को यूज करना बेहत आसान है इसे आसानी से असेंबल जो कर सकते हैं जरूरत के अनुसार इसके इस हान्रिट को छोटा और बड़ा भी कर सकते हैं यानि कि सफाई करते समय इसका ये अटाच्मेंट 180 डिडी तक रोटेट होता है जिससे क्लीनिंग हो जाती है एक दम कमफर्टिबल ये किसी भी पूले में आसानी से जो पहुँच जाता है चाहे दिवार हो, सीलिंग हो, फ्लॉर हो, किसी भी सर्फिस को ये बहतर सफाई देता है कोई भी गंदगी इसके micro-fiber से बच्च जो नहीं पाती है इसके micro-fiber brushes किसी भी गंदगी को आसानी से एब्जोब जो कर लेते हैं इस brush को change करना भी बहत आसान है और Easy Mob को आसानी से easy bucket में डाल कर wash कर सकते हैं और उसके बाद इसका brush 360 degree पर rotate करता है और हो जाता है एकदम ड्राय यालिकि किसी भी तरह की गंदगी को साफ करने के लिए फेर से तयार कवाची इजी मॉप अच्छे इस बात बताओ शैजाद कहते हैं कि जो लड़के होते हैं बहुत जादे शैतान होते हैं तो क्या तुम भी कुछ ऐसी शैतानी करते थे कि तुम्हारी मॉब तुम्हें बहुत मारती हो हाँ हाँ बच्पन के अंदर मैं सिर्फ घर गंदा करता हूँ और कुछ काम ही था इन फैक्ट बच्चे और कुछ करते भी तो नहीं हैं यह तो तुमने बिल्कुल ठीक कहा और आज करके पढ़ने लिखने वाले बच्चे कभी फर्ष पे इंग गिरा देते हैं कभी पेंट गिरा देते हैं कभी खाते-खाते केचप गिर जाती है और उसके बाद मॉम पिटाई करने के लिए एकदम तयार हो जाती है क्योंकि सफाई आखिर करेगा कौन कभाची इजी मॉब चाहें गंदगी सूखी हो या गीली इसके माइक्रो फाइबर किसी भी तरहां के लिक्विट को एब्सॉप करने में एक दम सक्षम है चाहें रंग गिर जाए या कैचप गिर जाए चाहें या कॉफी गिर जाए क्या सोच रहे हैं अफकोर्स ये इसे एड्जॉप कर ही लेगा लेकिन अगर आपके पास है ये कवाची इजी मॉब आपको करना सिर्फ इतना है कि बच्चों ने चाहे कुछ भी गिराया हो पस हलका से ऐसे रखना है पस है तो असे ट्विस्ट करना है और फिर घर गंदा करने के लिए फिर से तयार हो जाएगा अब अगर घर की पूरी सफाई करनी हो तो इसका मतलब घंटों का जंजट सोचो पंके साफ करना जाले निकालना सोफे की पिची की सफाई, खिडियों की सफाई और अगर किसी की हाइट छोटी हो तो सोफे पे चड़ चड़ के लोग छटों की सफाई करते हैं लेकिन तुम्हें पता है हमारी सकवाची इजी मॉप के साथ यह सब बहुत आसान है अब इसकी लेंध हमने इतनी रखी है इसको हम यहाँ पर कर देते हैं लॉक्ष यह देखो यह लॉक्ष हो गया अब खड़े खड़े अराम से तुम जहत की सफाई कर सकते हो अब अगर तुम्हें टेबल साफ करना है तो इसकी हम हाइट कर देते हैं छोटी याने की यह देखो सो इजी और यहाँ इसे कर देते हैं अब यह हो जाता है आपके इस आंगल पि लॉक्ष और आप इसली अपने एक सोफे के नीचे भी साफ कर सकते हैं और वैसे ही इसका जो यह रिकलाइनिग मारेशी डिग्री जो है इसकेन गो अप तो एनी प्लेस याने कि अब आप सोफे के पीछे की सफाई, बैट के साइड की सफाई, परदों की सफाई, छथ की सफाई, कहीं की भी सफाई कर सकते हैं वो भी घंटों में नहीं, मिंटों में इसलीटली, कवाची इजी मॉब इजी मॉब है, यूसफुल, कमफटेबल, एन अफकॉस, अफ़ोडेबल इसलिए जादा जुके भीना या कोई भी परिशानी फेस किये भीना, आप अपने पूरे घर को चमका सकते हैं पूरे घर की सफाई कर सकते हैं, वो भी चका चक, ये फोल्डेबल भी है यानि कि आप इसे फोल्ड करके या फिर इसके पार्स को डिटाच करके अपने घर के किसी भी कोने में आसानी से स्टॉर कर सकते हैं यानि कि आपको अपने जाडू, पोचे, बाल्टी का जंजट छोड कर सिर्फ एक ही चीज रखनी है घर पे, विच इस ओल इन वन, कवाची इजी मॉब अब पूरे घर की तो सफाई हो गई, अब ये बताओ कि इस गंदे से मॉब की सफाई कॉन करेगा ये काम मेरा है, लाओ, इजी मॉब को साफ करना उतना ही इजी है जितना आप सोच रहे हैं बकेट के लेट साइड के उपर पानी है, जिसके अंदर आप मॉब को डुबाईए, इसे दीरे-दीरे हिलाईए और इसकी सारी गंदगी जो है, वो पानी में चली जाएगी उस सून अजे है आप इसे जाएगी सपिन ड्रायर में डाल सकते हैं, देखें, आप इस देखें किस तरह से आपमाटिकली स्पिन हो रहा है, जाता कुछ करने की जरृत ही नहीं है और इसका सारा पानी बकेट में आ रहा है, यानिकी सारी गंदगी बकेट में और कैसे निकल मालेका, हमने अभी तक हमारे दर्शकों को बताया है नहीं कि ये माइक्रो फाइबर्स क्या होता है? हम अभी बता देते हैं. दोस्तों, माइक्रो फाइबर एक ऐसा मटीरियल होता है जो किसी भी तरह की गंदगी और पानी को एब्जॉब करने में अब सोचो, जब आम नॉर्मली पोचा लगाते हैं, तो कही ना कही गिलापन रह जाता है या फिर क्या होता है? कि जो डर्ट मांस होते हैं, वो जमीन पर आ जाते हैं लेकिन अगर आप Easy Mop का इस्तेमाल करते हैं, तो इसके Micro Fibers बिल्कुल भी फर्ष पे गंदी की रहने नहीं देते हैं यारे कि फर्ष होता है या कोई भी सर्फिस होता है, एक दम क्लीन और टाइडी कवाची Easy Mop आप मॉब्स इस्तेमाल करके आपने दिखा होगा कि इसका absorption पावर ज्यादा नहीं होता इसे निचोड दिया है, फिर भी टपक रहा है यह है हमारे कवाची के Micro Fibers क्यों ना हम देखें कि इसका absorption पावर कितना है और यहां सामने हमारे पास 500 ml से भी ज्यादा पानी है देखिए, Micro Fibers का कमाल सारे पानी को absorb कर लिया है इसके Micro Fibers बहुत ही strong है कवाची Easy Mop मलिका, क्या तुम्हें पता है कि Easy Mop के जरिये हम tile floors, marbles, walls, गाड़ी के शीशे ली साफ कर सकते हैं Amazing, यानि कि Easy Mop वहां तक पहुँचता है जहां धूर तो पहुँच जाती है लेकिन हमारी पहुँच मुश्किल होती है जैसे कि हम जाले साफ कर सकते हैं जिवारे साफ कर सकते हैं अपनी कबट साफ कर सकते हैं और अगर जबीन पे सौस गिरी हो कुछ भी चीज साफ हो जाती है वो भी बिना गंद मचा है यानि कि एक बार ऐसे मारा और सब कुछ इसके अंदर लेकिन फर्श पे कुछ भी नहीं आजकर जादातर घरों में sliding windows लगे होते हैं जिनके channels को साफ करना बहुत ही मुश्किल काम होता है लेकिन अब आप कवाची easy mop के जरिये इस काम को भी बहुत ही आसानी से कर सकते हैं इसका microfiber spools 360 degree तक घूमता है और इसकी rod 180 degree तक bend करती है जिसकी मदद से आप मुश्किल से मुश्किल जगा को बहुत ही आसानी से साफ कर सकते हैं ऐसे की सोफे या पलंग के नीचे, अल्मारी के पीछे यहां तक की आप छट और पंखों को भी साफ कर सकते हैं दिवार पे जब ही गंदगी भी आप इससे पूरी तरह से साफ कर सकते हैं अरे हां आपकी गाड़ी की सफाई में भी यह पूरी तरह से काम आता है तो अभी ओर कीजिए आपका अपना कवाची इजी मॉप और बना लीजिए आपके घर की मुश्किल सफाई को बाए हाथ का खेल अच्छा एक बात बताओ जब आम तौर पे तुम घर में होते हो तो क्या क्या चीजे ऐसी होती है तुमारे घर में गंदगी फैलाती है घर में गंदगी फैलानी वाली तो कम से कम हजारों चीज है पर ज्यादातर अगर देखा जाए तो चाय, कॉफी, कोल ड्रिंक्स, केचप हमने अभी तक बताया है कि हमारा इजी मॉप कितना कुछ साफ कर सकता है मेरे क्यासे अब हमें दिखाना भी चाहिए तो एक काम करते हैं गंदगी मैं करूँगी और इतपर सफाई तुम करूँगी ड़न, चल रेडी, रेडी, तो मैं तयार हूं गंद मचाने के लिए और मेरा इजी मॉप तयार है साफ करने के लिए देखे में, यह है पेंट, ओके चलो, साफ करो, बस, यह बास है, यह लोके, यह यहलो कला का पेंट भी साफ करो और कुछ दालना है तो दाल दो, तो छीक है, मेरा फेवरिट चीज दालती हूं, केचाप, यह दो आखे और यह उसका स्माइल, चलो, साफ करो, हो गया, यह अब देखो ओ माई गौद, इस इस सो अमेजिंग, देखा, इजी मॉप का कमाल, वाओ, यह तो एकदम साफ हो गया, मेरे ख्याल से गंद मचाना मुश्किल था और सफाई करनी बहुत आसान थी, मैं यह पूरा दें कर सेता हूं, लगे रहो तुम मैं देखे रहा हूं, क्या बात है, इस आप अपनी कमफर्ट जोन में रहते हुए, मुश्किल से मुश्किल जगाओं की आसानी से सफाई कर सकते हैं, कवाची इजी मॉप, तो इस गंदे स्पूल को साफ करने के लिए पहले इसे डालिये पानी और आराम-आराम से हिलाइए, उसके बाद बारी है हमारे स्पिन बक वाओ, यानि के सफाई के लिए हो गया है हमारा इजी मॉप, पेर से एकदम तयार परफेक्ट, नो डर्ट, नो जाम, इसे कहते हैं, इसे कहते हैं, इजी क्लिनिग इजी मॉप इजी मॉप को खास डिजाइन किया गया है, human body के posture, comfort और flexibility को ध्यान में रखते हुए तांकि आप जादा जुके बिना घर के कोने-कोने की सफाई कर सकें, वो भी एकदम चकाचा सूखी गंदगी हो या चिपचिपी, हमारा कवाची इजी मॉप हर तरह की गंदगी को 100% साफ करने में एकदम सक्षम है कवाची इजी मॉप अब जाडू पोचे के पुराने तरीकों वो करिये, बाइ-बाइ और अपना ये सफाई करने का एक बहुत ही आसान और मस्ती भरा तरीका कवाची इजी मॉप So now, no tension for cleaning, because cleaning is fun और देखिये, इसका micro-fiber spool आप कितनी आसानी से बदल सकते हैं अगर वो गंदा हो जाए तो, वाउ, it's so simple and effective It is just amazing, क्योंकि ये हैं कवाची इजी मॉप इसे आप आसानी से clean कर सकते हैं पहले दो ये, फिर ड्राइ कीजिए It is easy to use, और आप इसके micro-fiber spool किसी भी washing machine में दो सकते हैं कवाची इजी मॉप दोस्तों सोचिए, जमाना कितना बदल गया है Smart mobile phones आ गए है, LED televisions आ गए है लेकिन सफाई करने का वही पुराना नजरिया हम सब अपना रहे हैं वही गंदा सा पोचा और वो गंदी सी बाल जी जिससे होता है कमर में धेर सारा दर्थ और गुट्णों में होती है बहुत सारी तकलीफ तो क्यों ना सफाई का भी एक stylish और असरदार तरीका अपनायाजा है घर ले आईए आप कवाची इजी मॉप इजी मॉप को यूज करना बेहत आसान है किसी भी सर्फेस को ये बहतर सफाई देता है कवाची इजी मॉप तो अभी ओडर कीजे आपका अपना कवाची इजी मॉप और बना लीजे आपके घर की मुश्किल सफाई को बाई हाथ का खेल इसमें पानी सोखने की एक अनोखी शमता है यानि कि ये माइक्रो फाइबर स्फूल स्पेशली कुछ भी अब्सॉर्ब करने के लिए ही तो बने हैं इसलिए अब नो जंक स्टाफ ऑन दे फ्लॉर और आपका घर होका एकदम चम चमाता हुआ यानि कि अपसिडूटली क्लीन जिसका पूरा श्रय जाता है आपको आखिरकार सफाई आप नहीं तो की है कवाची इजी मॉब के साथ अरे अभी तक आप देखी रहे है जल्दी से फोल उठाइए और अभी ओडर कीजिए क्योंकि हमारे पास है हमारे प्रोडाक्ट के लिमिटेट स्टॉक्स क्योंकि ये वारा तो मैं घर लेके जा रही हूँ आप अपना कवाची इजी मॉब अभी ओडर कर रहे हैं ना कवाची इजी मॉब कहीं ऐसा नहों कि आप देर कर देख और स्टॉक हो जाए इसलिए जल्दी से पोर उठाईए अभी कॉल लगाईए और जल्दी से जल्दी अपना कवाची इजी मॉब ओडर कीजे और अपने गर की सफाई को बनाएए आसान कवाची इजी मॉब